Madhya Pradesh विधानसभा चुनाव में अचानक ऐसा क्या हुआ कि मामा की स्कूटी पर सियासी दंगल शुरू हो गया? क्या चार महीने बाद होने वाले विधानसभा चुनाव में स्कूटी वोट की गारंटी दिलाएगी? आदिवासी बाहुल्य शहडोल संभाग में शिवराज सिंह चौहान ने अठहत्तर सौ टॉपर को स्कूटी बांटी। चाबी पाने वालों में हिंदू, मुसलमान, आदिवासी सभी थे। ऐसे में सवाल यह है कि स्कूटी की चाबी क्या चुनावी जीत की चाबी साबित होगी? ऐसे में बड़ा सवाल यह भी है कि मुफ्त स्कीम वाले इस लड़ाई में वोटर किस पर मेहरबान होगा। ये जानने के लिए आप हमारी ये रिपोर्ट देखिए।
मामा की स्कूटी चुनाव जीतने की गारंटी, टॉपर को स्कूटी कितने वोट की चाबी। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान इंटर के टॉपर्स को स्कूटी की चाबी देकर दो हज़ार तेईस के विधानसभा चुनाव में जीत पक्की कर लेना चाहते हैं। आदिवासी बाहुल्य शहडोल प्रखंड में सात हज़ार आठ सौ छात्रों को मुख्यमंत्री ने स्कूटी की चाबी सौंपी। स्कूटी की चाबी पाने वालों में हिंदू मुसलमान सब शामिल हैं, लेकिन लाख टके का सवाल है कि क्या स्कूटी की चाबी से शिवराज दो हज़ार तेईस की जीत का ताला खोल पाएंगे? क्या वो mp में एक सौ पचास सीट का टारगेट हिट कर पाएंगे? mp के बावन जिलों में कुल सात हज़ार सात सौ नब्बे स्टूडेंट ने अलग अलग इंटर कॉलेज में टॉप किया है। शहडोल में सात हज़ार आठ सौ स्टूडेंट्स को स्कूटी की चाबी सौंपी गई। अभी एक सौ नब्बे छात्र छात्राओं को चाबी दी जानी है। इनमें चार हज़ार आठ सौ छात्र छात्राओं को पेट्रोल स्कूटी की चाबी सौंपी गई, जिसकी कीमत नब्बे हजार है, जबकि दो हज़ार नौ सौ चौरासी छात्र छात्राओं को ई स्कूटी की चाबी सौंपी गई, जिसकी कीमत एक लाख बीस हजार है। इसमें शिवराज सरकार ने उन्यासी करोड़ छह लाख बीस हजार रुपए खर्च किए।
आज मैं देख रहा हूं मेरे बेटा बेटी बहुत प्रसन्न है, भांजे भांजी। यहां स्कूटी रखी हुई है और उन पे मेरे भांजे और भांजी बैठे हुए हैं। और ये केवल यही नहीं हुआ, पूरे मध्य प्रदेश में मेरे जो बच्चे बारहवीं में पहले स्थान पर आए हैं, एक बेटा और एक बेटी। पहले मैंने सोचा था बेटियों को स्कूटी देने की, लेकिन भांजे कहने लगे मामा बेईमानी हो रही है रे, हमें भी दो। तो हमने भांजों को भी दी और भांजियों को भी दी। मेरे बेटा बेटियों, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं, तुम भी मुझसे प्यार करते हो कि नहीं? जोर से बोलो, I love you.
ये भांजे और भांजियों का स्नेह भरा रिश्ता है, इसलिए मैंने कहा अपने अपने स्कूल में जो सबसे ज्यादा नंबर लाएगा उसको स्कूटी दिलवाई जाएगी। और आज ये स्कूटियां रखी हैं, मेरे भांजे भांजी उन पर बैठेंगे।
शिवराज स्कूटी के जरिए मामा भांजे का जो कनेक्शन जोड़ रहे हैं वो कितने वोट बीजेपी की झोली में डाल सकता है। जिन सात हज़ार आठ सौ स्टूडेंट को स्कूटी दी गई है वो भी वोटर नहीं बने हैं, लेकिन शिवराज के टारगेट पर उनके माता पिता हैं जो वोटर हैं। दो हज़ार बाईस में mp में छह लाख उनतीस हजार तीन सौ इक्यासी स्टूडेंट ने इंटर बोर्ड की परीक्षा दी। इनके माता पिताओं को मिलाकर करीब बारह लाख अट्ठावन हजार सात सौ बासठ वोट बनते हैं। इसके अलावा शिवराज सरकार पचहत्तर फीसदी नंबर लाने वाले छात्रों को फ्री लैपटॉप बांट रही है। साठ फीसदी नंबर लाने वालों के खाते में पांच हजार रुपए डायरेक्ट ट्रांसफर कर रही है। लेकिन यह आंकड़ा सिर्फ साढ़े बारह लाख वोटर के आसपास ही नहीं टिकेगा। कैसे, इसे भी समझ लीजिए। mp में हाई स्कूल में भी करीब बारह लाख छात्र छात्राएं एनरोल हैं। लिहाजा हाई स्कूल और इंटर मिलाकर करीब साढ़े अट्ठारह लाख छात्र छात्राएं हो जाते हैं। अगर इनके माता पिता का वोट जोड़ दें तो करीब सैंतीस लाख वोट बनते हैं। स्कूटी जैसी लाभकारी योजनाओं के जरिए सरकार इन्हीं परिवारों को वोट बैंक को अपने पाले में करने की कोशिश कर रही है। अगर छात्र छात्राओं के परिवार के साठ फीसदी वोट भी बीजेपी के खाते में गए तो दो हज़ार तेईस के विधानसभा चुनाव में उसे बड़ा फायदा हो सकता है।
मैं सरकार नहीं चलाता, मैं परिवार चलाता हूं, परिवार। मैं तुम्हारे लिए मुख्यमंत्री नहीं हूं। कौन हूं? अरे कौन हूं? मामा हूं। और इसलिए अपना परिवार है। तुम मेरे भांजे और भांजी हो, तुम्हारी मम्मी मेरी लाडली बहना है, हमारा पूरा एक परिवार है ये परिवार। और इसलिए परिवार में सबसे पहले किसकी चिंता की जाती है? बताओ ना किसकी? अरे बच्चों की चिंता करते हैं कि नहीं करते?
लेकिन कांग्रेस चुनाव से तीन महीने पहले स्कूटी बांटने जैसी योजनाओं को शिवराज सरकार की नाटक नौटंकी बताकर उपहास उड़ा रही है। कमलनाथ का दावा है कि वोटर अब की बार लालच में फंसने वाला नहीं है।
भारतीय जनता पार्टी के पास आज बचा क्या है? पुलिस, पैसा और प्रशासन। और भारतीय जनता पार्टी का चेहरा क्या है? भारतीय जनता पार्टी का चेहरा क्या है?
प्रचार, प्रचार, भ्रष्टाचार और अत्याचार, ये भारतीय जनता पार्टी का चेहरा है। मुझे आपको समझाने की आवश्यकता नहीं है, आपको समझाने की आवश्यकता नहीं है कि आज हमारे सामने कौन सी चुनौती है। चार महीने में चुनाव है। चुनाव तो आते हैं, जनपद का आता है, जिला पंचायत का आता है, नगर निकाय का आता है, विधानसभा का आता है, लोकसभा का आता है। हर चुनाव का अपना मायने होता है। पर अब चार महीने में जो चुनाव है, ये चुनाव केवल किसी उम्मीदवार का नहीं है, ये चुनाव केवल किसी पार्टी का नहीं है, ये चुनाव मध्य प्रदेश के भविष्य का है। गलती मैंने करी, किसानों का कर्जा माफ किया। कौन सा गुनाह मैंने किया कि सौ रुपए सौ यूनिट बिजली दी, पेंशन बढ़ाया? ये सब मुझे दोहराने वाली बात नहीं है। शिवराज सिंह जी मुझे पूछते हैं कि आप हिसाब दो। शिवराज सिंह जी, हिसाब आपको जनता देगी, हिसाब आपको जनता देगी।
लेकिन फ्री स्कीम के मामले में कांग्रेस भी पीछे नहीं है। बीजेपी जहां करीब बारह ऐसी योजनाएं चला रही है, वहीं कांग्रेस भी फ्री वाली योजनाओं का ऐलान करने में पीछे नहीं है। बीजेपी की लाडली बहना योजना के जवाब में कांग्रेस ने नारी सम्मान योजना का वादा किया है। बीजेपी ने युवाओं के लिए मुख्यमंत्री युवा कौशल कमाई योजना शुरू की है, तो कांग्रेस ने युवतियों के लिए पुत्रानी पेंशन योजना का वादा किया है। बीजेपी ने मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना शुरू की है, तो कांग्रेस ने पांच सौ रुपए प्रति गैस सिलेंडर देने का वादा किया है। दोनों के बीच वोट के चक्कर में मुफ्त मुफ्त की टक्कर चल रही है। mp में बीते दो महीने में एक लाख पच्चीस हजार लाडली बहनों को एक हजार रुपए प्रति माह सरकार दे रही है, जबकि अब इसमें चार लाख लाडली बहनों को और जोड़ा गया है, जिन्हें सितंबर में एक हजार रुपए का लाभ मिलने वाला है। शहडोल में शिवराज सिंह चौहान ने लाडली बहन सेना को भी सम्मानित किया। इस दौरान मुख्यमंत्री ने आरोप लगाया कि कांग्रेस के राज में लाडली बहनों की पढ़ाई छूट गई, क्योंकि हर गांव में स्कूल नहीं थे, सड़कें नहीं थी, लेकिन पिछले अट्ठारह साल में उन्होंने हजारों गांव को सड़क और स्कूल दोनों दिए हैं।
और उन पे मेरे भांजे और भांजे कहने लगे मामा बेईमानी हो रही है।
उन्होंने गरीब परिवारों के लड़के लड़कियों को साइकिल दी है, जिससे वो स्कूल जा सकें और पढ़ लिख कर आगे बढ़ सकें।
पहले तो high school higher secondary school थे ही नहीं, बहुत दूर दूर जाना पड़ता था और पैदल बेटी को जाने नहीं देते थे माता पिता। ये मैं पंद्रह सोलह साल पहले की बात बता रहा हूं। तो कई बेटी पांचवी और आठवीं तक पढ़ के पढ़ाई छोड़ देती थी। तब मेरे मन में आया कि बेटियों को आगे पढ़ना चाहिए। पढ़ना चाहिए कि नहीं?
इसलिए मैंने तय किया कि अगर कोई बेटी अपने गांव से दूसरे गांव पढ़ने जाएगी तो मामा पैदल नहीं जाने देगा, मामा साइकिल दिलवाएगा। साइकिल दिलवाना शुरू की, दूसरे गांव पढ़ने जाना पड़े। फिर कुछ दिन के बाद भांजों ने भी मुझे कहा कि मामा भांजियां तो साइकिल पे जा रही है और भांजे पैदल घिसट रहे हैं, हमें भी दो मामा। तो मैंने भांजों को भी साइकिल दी कि दूसरे गांव जाना है तो साइकिल पर बैठकर जाओ। कई तरह की स्कॉलरशिप की व्यवस्था की ताकि पढ़ाई में हमको सुविधा हो, और कई योजनाएं और बनाई। आज सबके विस्तार में नहीं जाऊंगा, लेकिन मेरे बेटा बेटियों, मैं चाहता हूं तुम खूब लगन से पढ़ो, मेहनत से पढ़ो, क्योंकि तुम में बुद्धि है, तुम में अकल है, तुम में क्षमता है, तुम में प्रतिभा है, तुम में योग्यता है। अगर मेहनत से पढ़ोगे तो तुम भी चमत्कार करते हो, कर सकते हो। वैज्ञानिक बन के चंद्रयान भी चंद्रमा पे उतार सकते हो। तुम हर एक में क्षमता है।
लेकिन कमलनाथ पलटवार करते हुए पूछ रहे हैं कि कौन अठारह साल का पाप धो रहा है।
ये आज आए थे, ये अपना रिपोर्ट कार्ड दे रहे हैं, ये रिपोर्ट कार्ड दे रहे हैं। मैं तो कहता हूं इनके नेताओं से, रिपोर्ट कार्ड मत देना, आप तो रेट कार्ड देना, रेट कार्ड, कि यहां तो पैसे दो काम लो। जितना ये गुमराह करने आएंगे, जितनी डबल स्पीड पर शिवराज सिंह जी की झूठ की मशीन चलेगी, इसका कोई फायदा नहीं होगा। ये झूठ की मशीन जो डबल स्पीड पर चल रही है, रोज आप घोषणाएं कर रहे हैं, रोज आप घोषणाएं कर रहे हैं, आप तो अपना पाप धो रहे हैं, अट्ठारह साल का पाप धो रहे हैं। और ये सब ने आपको अच्छी तरह पहचान लिया। शिवराज जी का नाटक नौटंकी। मैं तो शिवराज सिंह जी को कहता हूं, आप बंबई जाइए, एक्टिंग करिए, मध्य प्रदेश का नाम रोशन करिए। ये मध्य प्रदेश की जनता का तो अब पेट भर गया है, आपके झूठ से, आपकी घोषणाओं से पेट भर गया है।
लेकिन शहडोल में शिवराज चौहान बच्चों को इंटर से आगे का प्लान बता गए। आदिवासी बाहुल्य संभाग में छात्रों को डॉक्टर, इंजीनियर, I I am से लेकर चांद पर जाने का ख्वाब दिखा गए। उन्होंने बच्चों और उनके माता पिता से कहा, तुम ख्वाब देखो, मैं उसे पूरा करूंगा। इसके लिए पैसे की कमी नहीं आने दूंगा।
जितने मेधावी विद्यार्थी हैं हमारे, कोई भी समाज के हो, मेरे S C, S T, O B C, सामान्य वर्ग, कोई भी हो, अब सबके लिए अगर तुम्हारा एडमिशन तुम्हारी मेहनत से मेडिकल कॉलेज में होता है, इंजीनियरिंग कॉलेज में होता है, I I T, I I M, law college, कहीं भी हो, मेडिकल कॉलेज में अगर पढ़ते हैं तो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में पढ़ाई के बहुत पैसा लगते हैं, आठ लाख दस लाख रुपया साल तक फीस होती है। बताओ गरीब बेटा बेटी दे सकते हैं क्या? किसान बेटा बेटी दे सकते हैं क्या? तो सुनो मेरे बेटा बेटी और उनके मम्मी पापा भी, पूरे मध्य प्रदेश वाले मुझको सुन लें कि उन बच्चों की फीस फिर उनके मम्मी पापा नहीं भरवाएंगे, कौन भरवाएगा? मामा भरवाएगा।
अब शहडोल को भी समझ लीजिए, ये आदिवासी बहुल इलाका है, खनिज संपदा से भरा हुआ और बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां यहां काम कर रही हैं। यहां सबसे बड़ा मुद्दा रोजगार, पीने का पानी और आदिवासियों के पलायन का है। इस रीजन में विधानसभा की आठ सीटें हैं, जिनमें सात सीट एस टी के लिए रिजर्व हैं। हालांकि शहडोल जिले में तीन विधानसभा सीट हैं, तीनों पर बीजेपी का कब्जा है, लेकिन निकाय चुनाव में कांग्रेस के दमदार प्रदर्शन ने बीजेपी की टेंशन बढ़ा दी है। शहडोल संभाग इस बार बीजेपी के लिए बेहद खास है। अगर बीजेपी ने यहां पकड़ बरकरार रखी तो सैंतालीस रिजर्व सीटों पर जीत की राह आसान हो जाएगी। आदिवासियों के इस रीजन में महिला वोटर की भूमिका सबसे ज्यादा है, लिहाजा कांग्रेस और बीजेपी के बीच महिला वोटर को लेकर जबरदस्त लड़ाई छिड़ चुकी है। mp में कुल वोटर पांच करोड़ चौवालीस लाख बावन हजार पांच सौ बाईस है, जिनमें महिला वोटर दो करोड़ बासठ लाख उनचास हजार पांच सौ अठहत्तर है। इस बार तेरह लाख उनतालीस हजार वोटर जुड़े हैं, जिनमें सात लाख सात हजार महिला वोट हैं। mp में दो सौ तीस विधानसभा सीटों में पचास सीट ऐसी हैं जहां महिला मतदाता पुरुष मतदाताओं के मुकाबले ज्यादा है, जबकि एस टी के लिए रिजर्व सैंतालीस सीटों में अठारह सीट ऐसी हैं जहां महिला वोटर पुरुषों से ज्यादा हैं। लिहाजा शिवराज जब शहडोल पहुंचे तो वहां स्पोर्ट्स ग्राउंड से लेकर सड़क और दो दो सी एम राइज स्कूल का तोहफा दे गए।